आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं उन गलतियों के बारे में जो किडनी पेशेंट करता है ठंडों में, और ठंडों में ये गलतियां आपको गलती से भी नहीं करनी, नहीं तो इसके दुष्परिणाम आपको बहुत ज़्यादा भुगतने पड़ेंगे। सबसे पहले वीडियो पूरा देखिएगा। बहुत से पेशेंट ऐसे हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि वीडियो नहीं देखते हैं सही से, फिर उनको समझ में भी कुछ नहीं आता है और वो उन चीज़ का इस्तेमाल भी करते हैं, फिर उनको दिक्कतें होती हैं, फिर वो समझ नहीं पाते हैं कि अब क्या करना है। तो मैं जो भी बताता हूं आपको वो अपने एक्सपीरियंस से बताता हूं, तो आप पूरे वीडियो पे ही बने रहें और पूरा वीडियो देखकर ही उन चीज़ों का इस्तेमाल करें। च्यवनप्राश अभी ठंडों में बहुत ज़्यादा आने लग जाएगा और हर किडनी पेशेंट का दिल करता है कि वो भी च्यवनप्राश खाए, क्योंकि च्यवनप्राश के अंदर बहुत ज़्यादा इम्यूनिटी बढ़ाने की ताकत होती है, साथ में रोगों से लड़ने के लिए भी वो ताकत देता है। तो एक किडनी पेशेंट भी च्यवनप्राश खाना चाहता है, लेकिन च्यवनप्राश के अंदर बहुत ज़्यादा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया जाता है, गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है और ढेर सारा आंवला इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे आंवले का इस्तेमाल करके एक छोटे से डब्बे में च्यवनप्राश बना दिया जाता है और ये एक चम्मच च्यवनप्राश आपके शरीर में कम से कम पाँच किलो आंवले को ले जाता है। तो इतना आंवला अगर आपकी बॉडी के अंदर जाएगा तो आपका पोटेशियम अचानक से बढ़ जाएगा और आपको हार्ट अटैक आ जाएगा। हार्ट अटैक आने के बाद क्या होगा वो आप समझ ही सकते हैं। जो च्यवनप्राश है उसका प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर च्यवनप्राश आप खाएंगे तो आपको पोटेशियम बढ़ेगा और आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी और आपका लीवर भी कम काम कर रहा होता है, तो ऐसे में आपका लीवर भी इसको पचा नहीं पाएगा। गुड़ जो होती है ठंडों के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने लगती है। सभी के घरों में गुड़ की चाय बनती है या रोटी के साथ गुड़ खाते हैं या खाना खाने के बाद गुड़ खाते हैं। तो देखिए बाज़ार में जो ये गुड़ मिलती है इसके अंदर पोटेशियम बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, साथ में इसके अंदर सोडा का इस्तेमाल किया जाता है और भी कुछ तरीके के केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है इसके रंगत को सुधारने के लिए। तो एक किडनी पेशेंट अगर गुड़ का इस्तेमाल करता है तो इससे उसका पोटेशियम बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है। तो एक किडनी पेशेंट को गुड़ लेने से पहले अपने पोटेशियम को ज़रूर चेक करना है और बहुत ज़्यादा दिल है आपका तो आप 10 से 20 ग्राम ही गुड़ का इस्तेमाल करें जब आपका पोटेशियम कम हो। अगर पोटेशियम आपका पहले ही बढ़ा हुआ है और आप गुड़ खा रहे हैं तो आपको हार्ट अटैक जरूर आएगा और आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, आपकी मांसपेशियों में खिंचाव होगी, आपको बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स आएंगे। आप गुड़ के अल्टरनेट में चीनी का प्रयोग करें या धागे वाली मिश्री का प्रयोग करें। गजक आ गई, गुड़ पट्टी आ गई, इन सब का प्रयोग ना करें। आप चीनी वाली गुड़ पट्टी का प्रयोग करें, चीनी वाली गजक का प्रयोग करें, इससे आपको कुछ भी नुकसान नहीं होगा। ठंडों में बहुत सारी हरी पत्तेदार सब्जियां आ जाती हैं, जैसे पालक आ जाता है, सरसों आ जाता है, बथुआ आ जाता है। तो किडनी पेशेंट का भी दिल करता है ठंडों में कि वो ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करे। तो देखिए पालक के अंदर बहुत हाई पोटेशियम होता है, सरसों के अंदर भी हाई पोटेशियम होता है और बथुए के अंदर भी बहुत ज़्यादा हाई पोटेशियम होता है। ये वैसे तो बहुत ज़्यादा लाभदायक होती हैं शरीर के लिए, लेकिन नॉर्मल व्यक्ति के लिए लाभदायक हैं। किडनी पेशेंट अगर इनका इस्तेमाल करेगा तो उसका पोटेशियम लेवल सडनली हाई हो जाएगा और उसको हार्ट अटैक आने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। तो ऐसे में उसका हार्ट भी सही से काम नहीं करेगा और उसकी तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। साथ में उसकी बॉडी के अंदर जो मांसपेशियां हैं उनमें खिंचाव होने लगेगा और क्रैम्प्स आने लगेगा।
तो आपको इसका इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। बहुत ज़्यादा दिल कर रहा है आपका तो आप क्या करें कि पालक को, सरसों को, बथुए का जिसका भी प्रयोग कर रहे हैं उसको काटें, महीन महीन काटें और पानी में छोड़ दें करीब एक डेढ़ घंटे के लिए। जब उसके अंदर से सारा हरा हरा तत्व निकल जाए तो उसके साथ पोटेशियम भी कम हो जाएगा, उसके अंदर फास्फोरस भी कम हो जाएगा। तो आप 20 से 30 ग्राम ही इसका प्रयोग करें 3-4 दिन में एक बार, ताकि आपके शरीर में पोटेशियम बहुत कम जाए। ठंडों के अंदर चाय पीने का बहुत मन करता है और किडनी पेशेंट को ठंड भी लग रही होती है, तो ऐसे में वो बार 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 चाय पी रहा होता है। चाय पीने से होता क्या है कि आपके एसिड के लेवल को चाय बढ़ा देती है, जिससे आपकी हड्डियों पे भी उसका दुष्प्रभाव पड़ता है, आपका जो पाचन तंत्र होता है वो भी स्लो हो जाता है और आपको भूख भी अच्छी नहीं लगती है। तो चाय के काफ़ी जो है नुकसान भी होते हैं, साथ में निकोटीन आपकी बॉडी के अंदर पहुंचता है तो ये भी आपको नुकसान करता है। तो किडनी पेशेंट को बार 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 चाय नहीं पीनी है। आपका चाय पीने का बहुत दिल करता है तो आप सुबह 25 एम एल के आसपास चाय का सेवन करें और शाम को भी आप 25 एम एल के आसपास चाय का सेवन करें। बस इतनी ही चाय पीजिए, कॉफ़ी का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिए। टमाटर का सूप हो गया, चिकन का सूप हो गया, इन सब का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि सूप बनाने के लिए बहुत सारे टमाटर एक साथ इस्तेमाल किए जाते हैं, तो जिससे उसके अंदर पोटेशियम की मात्रा बढ़ जाती है और आपको वो नुकसान भी कर सकता है।